नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Abhishek Rajak में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि यूपी स्कॉलरशिप की स्टेटस आप कैसे देख सकते हैं कि आपका स्कॉलरशिप कहां पे अभी पेंडिंग में है। तो मैं आपको बता दूं, यूपी स्कॉलरशिप ने कल से ही स्टेटस शो होने की जानकारी दी है। तो चलिए चेक करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम यूपी स्कॉलरशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे चले आइएगा। जैसे ही आप वेबसाइट पे आ जाते हैं तो अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पे वाइट कलर में तीन लाइन दिख रही है, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको स्टूडेंट पर क्लिक करना होगा। स्टूडेंट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देख लीजिए कई तरीके का सर्वर मिलेगा, रजिस्ट्रेशन सर्वर। उसके बाद आपको आना होगा फ्रेश लॉगिन पे। जैसे ही आप फ्रेश लॉगिन पे आएंगे तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। अगर आप हाई स्कूल का चेक करना चाहते हैं तो प्री मैट्रिक, अगर आप फर्स्ट ईयर और इंटर का चेक करना चाहते हैं तो इंटरमीडिएट, अगर आप post matric other than inter यानी कि बीए, बीएससी, बीकॉम किसी भी अदर क्लास का चेक करना चाहते हैं तो आपको post matric other than inter पर क्लिक करना होगा। तो चलिए यहाँ से हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर लेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ देख सकते हैं आपको कुछ जानकारियाँ डालनी होंगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं आवेदन का प्रकार नवीन ही रहेगा और पाठ्यक्रम का प्रकार post merit other than inter. अब आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा। तो चलिए यहाँ से हम अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को फिल कर देते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद अब आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। तो चलिए यहाँ से हम डेट ऑफ बर्थ को फिल करते हैं। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डालना होगा। तो चलिए हम यहाँ से अपने पासवर्ड को डाल देते हैं। पासवर्ड डालने के बाद आपको ये कैप्चा कोड यहाँ पे फिल करना होगा। कैप्चा कोड फिल करने के बाद अब आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप सबमिट पर बटन पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे देख सकते हैं आपकी पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी। अब आपको क्लिक करना होगा यहाँ पे जो हरे कलर में स्क्रॉल हो रहा है, आवेदन पत्र की स्थिति जानने के लिए क्लिक करें। तो चलिए इस पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने एक दूसरा नया पेज ओपन हो जाएगा।
तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पेज ओपन हो चुका है जहाँ पे हमारे स्कूल का नाम और हमारी पूरी डिटेल आ जाएगी। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे आवेदन पत्र की स्थिति, registration completed, final submission completed, forward भी हो चुका है। तो इस तरीके से यहाँ पे करंट स्टेटस में आप आएंगे तो देख सकते हैं लिखा गया है pending at district scholarship committee. तो यहाँ पे हमारा स्कॉलरशिप अभी पेंडिंग में है। तो इस तरीके से आप अपना चेक कर सकते हैं स्टेटस। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।